नमस्कार, मैं doctor Navdeep Singh Bains, associate professor, botany Dungar PG college Bikaner, Rajasthan. आज मैं बायोटेक्नोलॉजी के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ट्रांसजेनिक प्लांट्स के अंतर्गत Bt Toxins बीटी टॉक्सिन्स का सबसे ज़्यादा जो उपयोग काम में लिया जाता है वो बीटी कॉटन में काम में लिया जाता है।
के बारे में मैं आपसे चर्चा करूँगा।
बीटी का मतलब होता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस। इसकी डिटेल मैं आपको बताता हूँ। जैसे इस प्लांट के अंदर आपको दिख रहा है कि जो कॉटन का प्लांट है या कपास का जो पौधा है उसके अंदर जो उनकी बॉल्स जो होती हैं, कॉटन बॉल्स जो हैं, उन पर किस तरह से ये जो कैटरपिलर या कीड़े लगते हैं, सफ़ेद मक्खी, अमेरिकन मक्खी जिसको अमेरिकन सुंडी भी कहा जाता है, ये 2002 के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। इसी के बारे तो इससे बचने के लिए इस नई प्रकार की ट्रांसजेनिक या जेनेटिकली मॉडिफाइड जो कॉटन प्लांट तैयार किए गए उसी को हम बीटी कॉटन के नाम से जानते हैं। बीटी का जैसे मैंने आपको बताया था कि ये बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, जिसको हम शॉर्ट में बीटी बोल देते हैं। आ, इसका यदि हम क्लासिफिकेशन देखें तो इसकी किंगडम यूबैक्टीरिया है, फाइलम इसकी फर्मिक्यूट्स है, क्लास बेसिलाई है क्योंकि ये रॉड शेप बैक्टीरिया है इसलिए बेसिल बेसिलाई है, ऑर्डर बेसिलेल्स है, फैमिली बेसिलियसी है और जीनस इसका बेसिलस और स्पीशीज है इसकी थुरिंजिएंसिस। इसको जो क्लासिफिकेशन जो है बर्लिनर ने 1915 में सबसे पहले दिया था। अब वास्तव में बीटी कॉटन क्या है? ये जैसे मैंने आपको बताया था जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटी है कॉटन की, जो कि एज ए इंसेक्टिसाइड की तरह काम करती है। मतलब ये बीटी जो है इसके अंदर इंसेक्टिसाइड का काम करता है। इसको बायोसाइड भी बोला जाता है। बायोलॉजिकल कंट्रोल इसके द्वारा होता है इस कैटरपिलर्स का। इसको सबसे पहले जो अमेरिकन कंपनी थी उन्नीस सौ पचानवे में जो मोनसेंटो थी उसने सबसे पहले इसको मार्केट किया था। हालांकि इसका डेवलपमेंट जो है उन्नीस सौ तिरानवे में हो गया था। तो उसमें देखिए जैसे ये जो बीटी कॉटन नहीं है उसके अंदर किस तरह से कैटरपिलर इसको जो है कपास के ये जो बॉल्स हैं या जिसको कहते हैं हम इसके जो कैप्सूल्स हैं उनको कैसे ये ख़राब कर देते हैं, लेकिन बीटी कॉटन के अंदर इनका प्रभाव नहीं मिलता है। ये देखिए कैसे इसको जो टिंडे हैं इसके कपास के उनको कैसे कीड़े ने ख़राब कर रखा है, जो कि बीटी कॉटन में ऐसे टिंडे जो है ख़राब नहीं हुए हैं इसके, और बहुत अच्छी फसल इससे प्राप्त होने लगी थी। ये समस्या आज से करीबन 15-20 वर्ष पहले 2002 से लेकर 2004-5 तक ये समस्या बहुत ज़्यादा रही। 2002 में सबसे पहले बीटी कॉटन इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस की गई थी।
ये देखिए, अब थोड़ा सा हिस्ट्री इसके बारे में बताते हैं मैं। बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो है सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था 1901 में, जापानीज बायोलॉजिस्ट था एक शिगेटेन इशिवाटा, इन्होंने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था। और इसको कहाँ से डिस्कवर किया था? इसको ग्रेन डस्ट में। ग्रेन डस्ट का मतलब जो अनाज के अंदर जो जो उसकी डस्ट होती है, उसकी जो रेत होती है, उसके फ्रॉम सिलोस, सिलोस बोलते हैं जो जहाँ पर अनाज को एकत्रित किया जाता है, बड़े बड़े जो उसके ड्रम होते हैं या पीपे होते हैं जिनमें ये एकत्रित करते हैं, उसके अंदर जो डस्ट बनती है उसके अंदर से इसको सबसे पहले जो है एक इसको देखा गया था सबसे पहले 1901 में। और 1911 में जो है इसको दोबारा रीडिस्कवर किया एक जर्मनी के साइंटिस्ट थे अर्नस्ट बर्लिनर, जिन्होंने इसको सबसे पहले आइसोलेट किया। और ये इन इनके द्वारा जो बीमारी फैलाई जाती थी उसको श्लफस्ट बोल, बोलते थे, जिसका मतलब होता था एक्सेसिव स्लीपिंग, मतलब जिसकी वजह से जो है जो आटे के जो मोथ है या जो कीड़े हैं, सुंडियां हैं जो वो, या जो कैटरपिलर्स हैं वो सुस्त हो जाते थे इसको खाने के बाद में। तो इसको उन्होंने सबसे पहले जो जर्मन का जो प्रोविंस था, जर्मन का एक जो स्टेट थी या प्रोविंस था उसका जिसका नाम था थुरिंजिया, वहां से इसको कलेक्ट किया गया, इसलिए इसका नाम जो है बेसिलस थुरिंजिएंसिस पड़ा। और first become available as a commercial insecticide in France in 1938, मतलब इसको बीटी बीटी को जो है सबसे पहले जो व्यापारिक इसका उत्पादन था एक कीटनाशक के तौर पर, उसको 1938 में इसको फ्रांस के अंदर सबसे पहले ये तैयार किया गया। और उसके बाद में अमेरिका के अंदर इसका कमर्शियल यूज जो है 1950 जो है के दशक में इसका इस्तेमाल होने लग गया था। वैलोन और मैगे जो थे उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये शो किया कि जो बीटी का जो ईच स्ट्रेन है, मतलब प्रत्येक जो एक जो उसका कोशिका है बीटी की, बैक्टीरिया की, वो एक एक यूनिक क्रिस्टल प्रोटीन वो बनाती है, जो एक एक विशेष प्रकार का जो उसके अंदर जीन जो होता है, प्लाज्मिक प्लाज्मिड जो बैक्टीरिया प्लाज्मिड होता है, उस जीन के द्वारा एक्सप्रेस होता है, उसको क्राई जीन कहा जो कहा जाता है उस प्लाज्मिड के, जिसके द्वारा ये क्रिस्टल प्रोटीन जो कि स्पेसिफिक मतलब इंसेक्ट के लिए स्पेसिफिक होता है, पर्टिकुलर इंसेक्ट के लिए स्पेसिफिक होता है, ये हर एक इंसेक्ट के लिए अलग अलग जो है क्राई प्रोटीन होता है, इंसेक्ट स्पेसिफिक होता है। आ, ये देखिए इसको अब इसमें सबसे पहले जैसे मैंने बताया था इशिवाटा, जो शिगेटेन इशिवाटा थे जापानीज, उन्होंने सबसे पहले इसको आइसोलेट किया, इसको आइडेंटिफाई किया था और इसको बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो है बोला जाता है, ग्राम पॉजिटिव है और ये फैकल्टेटिव एरोबिक मतलब है, सॉइल के अंदर ये पाया जाता है। इसकी रॉड लाइक है क्योंकि बेसिलस है इसलिए रॉड लाइक शेप होती है इसकी।
और मोटाइल है, मतलब गति कर सकता है क्योंकि इसके अंदर एक फ्लैजिला इसके अंदर पाया जाता है, और स्पोरुलेटिंग बैक्टीरिया में स्पोर प्रोड्यूसिंग है, स्पोर्स ये निर्माण करता है। और इस ये नेचुरली जो है सॉइल बोर्न बैक्टीरिया में, अर्थात ये सॉइल के अंदर ये पाया जाता है, पूरी दुनिया के अंदर सॉइल के अंदर मिलता है। ये उबिक्विशियस इन नेचर का मतलब ये कॉस्मोपॉलिटन है, मतलब पूरी दुनिया में सब जगह ये पाया जाता है। प्रोड्यूस क्रिस्टल्स ऑफ एंडोटॉक्सिन, इसके जो uh, जो uh, जो क्राई प्रोटीन है, जैसा मैंने आपको बताया था, या डेल्टा टॉक्सिन्स भी कहते हैं, जो इसके प्लाज्मिड के अंदर मौजूद होता है क्राइजीन, उसके द्वारा एंडोटॉक्सिन्स के क्रिस्टल्स बनाए जाते हैं जो कि ये एक टॉक्सिन का काम करते हैं या एक जहर का काम करते हैं। तो ये जहर जो है इंसेक्ट्स को जो है उनकी लार्वल स्टेज में या कैटरपिलर की स्टेज के अंदर इंसेक्ट्स को जो है मार, मारने का काम करता है और इंसेक्टिसाइड की तरह काम में लिया जाता है। ये जो क्रिस्टल प्रोटीन्स हैं इनको आईसीपी भी बोला जाता है, इंसेक्टिसाइडल क्रिस्टल प्रोटीन्स या आईसीपी या क्राई प्रोटीन्स इनको कहा जाता है, जो कैटरपिलर के स्टमक का पॉइजन्स होता है या इसकी इंटेस्टाइन का पॉइजन भी इसको बोला जाता है। तो ये इंसेक्ट्स जो इसको फीड करते हैं एक बार, तो दो घंटे के अंदर वो फीडिंग करना इसमें बंद कर देते हैं। पहली मतलब बाइट करने के बाद में इनकी दो घंटे के अंदर फीडिंग बंद हो जाती है। और अगर अच्छा सा टॉक्सिन इन्होंने अगर खा लिया है काफ़ी मात्रा के अंदर ये बीटी टॉक्सिन को, तो दो और तीन दिन के अंदर उसकी कैटरपिलर की या जो मॉथ है या जो एफिड है या जो भी कैटरपिलर है उसकी दो से तीन दिन में उसकी डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और इसलिए ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है बायोलॉजिकल इंसेक्ट कंट्रोल एजेंट है, मतलब बायो एजेंट है या बायोसाइड इसको बोलते हैं। अ, मतलब आर्टिफिशियल इंसेक्टिसाइड नहीं है, बायोलॉजिकल एक इंसेक्टिसाइड है। तो बीटी क्रिस्टल प्रोटीन्स या बीटी क्रिस्टल्स है जिनको समटाइम्स इसको कहा जाता है इंसेक्टिसाइडल क्रिस्टल प्रोटीन्स या आईसीपी। तो ये प्रोटीन क्रिस्टल्स हैं जो कि जब ये इसका स्पोरुलेशन होता है बैक्टीरिया का, बीटी स्ट्रेन्स का क्राइजीन के द्वारा, उस समय इनका निर्माण होता है इन क्रिस्टल्स का। तो ये क्रिस्टल्स की देखिए कई तरह की शेप होते हैं इनकी, क्रिस्टल की काफ़ी अलग-अलग जो बैक्टीरिया है करीबन 200 टाइप के ये क्रिस्टल्स बीटी उसके अंदर बनते हैं। 200 या यूँ कह सकते हो आपके 200 तरह के बीटी जो है आपको बैक्टीरिया मिलेंगे जो 200 प्रकार के प्रोटीन्स इस तरह से बना सकते हैं। अब ये मैंने जैसे आपको बताया था कि ये जीन स्पेसिफिक या इंसेक्ट स्पेसिफिक होते हैं। जैसे अब इसका क्राई फर्स्ट जीन जो है, क्राई फर्स्ट जीन में cry first A, cry first A C B C D E F G जो है, ये इनकी जो क्रिस्टल की शेप है बाई पिरामिडल होती है और ये इनका प्रोटीन का साइज है 130 से 138। और ये ज़्यादातर जो लेपिडोप्टेरा लार्वी हैं, जैसे मॉथ्स हैं, उनके जो लार्वी हैं मॉथ्स वगैरह के, उन पर ये एक्टिविटी करता है।
और इसी प्रकार से क्राई सेकंड जो जीन है जिसके सब ग्रुप ए बी सी हो सकते हैं, ये क्यूब के समान होते हैं। तो ये भी जो है लेपिडोप्टेरा और डिप्टेरा जो ऑर्डर्स हैं इंसेक्ट्स के, उन पर ये प्रभावी होता है। ये इसी तरह से क्राई थर्ड जीन है और इसी तरह से क्राई फोर जीन है, क्राई फिफ्थ जीन है। फिफ्थ से लेकर नाइन्थ तक जो जीन है, ये इनके सबके जो क्रिस्टल की शेप है वो अलग अलग शेप होती है सबकी, और ये अलग अलग इंसेक्ट की स्पीशीज़ पर प्रभाव दिखाते हैं या उनको नष्ट करने की क्षमता रखते हैं। ये देखिए, ये अलग अलग क्रिस्टल की शेप्स हैं। ये हर एक अलग अलग बीटी या जो बेसिलस जो बैक्टीरिया है वो जैसे मैंने बताया था कि हर 200 टाइप के करीबन ये प्रोटीन्स तैयार कर सकते हैं। 200 टाइप के इसमें स्पीशीज होती हैं, 200 टाइप के ये इंसेक्टिसाइड्स को तैयार कर सकते हैं, जिनकी सब शेप क्रिस्टल्स की अलग अलग होती हैं। अब हैबिटेट के बारे में कि कहाँ ये मिलता है, तो जैसे मैंने बताया था आपको, ये जनरली जो sub species have been isolated from dead and dying insects, इनको जो है सबसे पहले आइसोलेट किया गया था कि जो इंसेक्ट्स मर गए थे इसके इसका सेवन करने के बाद में, कौन से इंसेक्ट्स, जो कोलियोप्टेरा या डिप्टेरा या लेपिडोप्टेरा, मतलब जिनमें मॉथ्स भी आते हैं, मच्छर भी आते हैं, मक्खियाँ भी आती हैं और आपके बीटल्स भी आते हैं, तो उन वो जो डेथ हो जाते हैं तो उनके जो डेथ होने के बाद में उनकी बॉडी के अंदर जो है उसके अंदर से ये इसको जो है अलग अलग सॉइल के अंदर ये चले जाते हैं और वहाँ ये पाए जाते हैं। तो carcasses of dead insects, carcasses का मतलब जो इनकी डेड बॉडीज है इंसेक्ट्स की, often contain large quantity of spores, उसके अंदर बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर स्पोर्स मौजूद होते हैं। और आईसीपीज, आईसीपीज का मतलब इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन्स या crystal proteins that may enter the environment, जो कि वातावरण के अंदर वहाँ से वातावरण में आ जाते हैं या सॉइल में आ जाते हैं या प्लांट के ऊपर भी आ जाते हैं। इंसेक्ट्स भी इनका सेवन करते हैं, इंसेक्ट्स का भोजन भी है ये बैक्टीरिया। एक्चुअल में ये क्रिस्टल जो आईसीपी बना है या क्राई प्रोटीन जो बना है, ये बैक्टीरिया की डिफेंस मैकेनिज्म से बना है। डिफेंस मैकेनिज्म का मतलब ये है कि क्योंकि कुछ इंसेक्ट्स इन बैक्टीरिया को खाते हैं तो ये उनसे बचने के लिए इस तरह से इन्होंने क्रिस्टल्स बनाने शुरू किए ताकि उनसे इनके इनका बचाव हो। ये इनकी सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म है। तो अब देखिए कि बीटी कॉटन का इंडिया के अंदर आ, क्या इसका स्कोप रहा है कि इंडिया जो है चाइना के बाद में इस पूरे वर्ल्ड के अंदर सेकंड <coughs> जो है लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर है। कपास का उत्पादन जो है उसमें दूसरे नंबर पर भारत का नंबर आता है, जबकि पहला नंबर चाइना का है। और 2002 में भारत में सबसे पहले बीटी कॉटन को इंट्रोड्यूस किया गया था, लाया गया था।
And <coughs> India has the largest hectareage of cotton and accounts for approximately one third of total cotton are planted in the world. पूरी दुनिया के अंदर जितना भी कॉटन का प्रोडक्शन होता है उसका वन थर्ड जो है भारत की तरफ से उत्पादन होता है, जो कि करीबन 308 किलोग्राम प्रति हेक्टर जो 2001 और 2002 में था से अब ये बढ़ करके हो गया कॉटन का यील्ड 550 किलोग्राम प्रति हेक्टर 2014-15 में। उसके ये उत्पादन बढ़ने का कारण क्या रहा? बीटी कॉटन के होने के द्वारा, क्योंकि जब नॉन बीटी कॉटन थी उसमें इनका प्रोडक्शन कम था, क्योंकि उस समय इसको इंसेक्ट्स और इनके कैटरपिलर के द्वारा या इन कीड़ों के द्वारा इसको खराब कर दिया जाता था। अमेरिकन सुंडी को जिसको हम कॉमनली कहते थे, या सफ़ेद मक्खी जो गुलाबी कलर की होती थी, उसके द्वारा ये नष्ट हो जाती थी। अब बीटी कॉटन के लाभ क्या है कि देखिए, पहली बात तो यह है कि यील्ड सुपीरियरिटी का मतलब, इसका मतलब अच्छी क्वालिटी की और इसकी जो पैदावार बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है किसान को इससे। इसमें पेस्टिसाइड बिल्कुल भी छिड़कने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि ये नेचुरल बायो पेस्टिसाइड का काम करती है बीटी, जो इसके अंदर बीटी होता है, टॉक्सिन्स जो होते हैं, और अच्छी क्वालिटी की कपास होती है और जो अर्ली सोइंग है उसके लिए भी सूटेबल होती है ये। और डिसएडवांटेजेस क्या हैं? पहली बात तो इसके सीड्स बहुत महंगे होते हैं, क्योंकि इसको प्राइवेट कंपनीज ही डेवलप करती हैं, जैसे मेको है या मॉन्सेंटो है, ये इन कंपनियों के द्वारा इसको तैयार किया गया था, तो इसकी सीड की कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है और इसके अंदर खाद भी खूब देनी पड़ती है इसके अंदर। तो इसकी खाद की और इरिगेशन, मतलब जो इसको इरिगेट करने या इसके जो कृषि की जो लागत है वो इसमें ज़्यादा आती है। हालांकि इसका प्रोडक्शन बहुत होता है, लाभदायक है ये, और आजकल इसी का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब इसकी देखो, ये ट्रांसजेनिक कॉटन जो है बीटी कॉटन, इसके कई ट्रेड नेम्स हैं, जैसे बॉल गार्ड या जिसको बीजी कहते हैं शॉर्ट के अंदर। इसके अंदर जो क्राई वन ए सी इसके अंदर बीटी प्रोटीन होता है, ये मॉन्सेंटो ने इसको तैयार किया। और ये जो है तंबाकू के जो बडवर्म्स हैं या कपास के जो बॉलवर्म्स हैं, पिंक बॉलवर्म हैं, उनके ऊपर ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इस तरह से बीजी सेकंड जो है, बॉल गार्ड सेकंड, इसमें दो तरह के इसके जो क्राई प्रोटीन्स है, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी। तो ये भी कॉटन के जो है वैरायटी है जो मॉन्सेंटो कंपनी ने डेवलप की, और ये भी इन पर इफेक्टिव है, टोबैको, कॉटन और पिंक बॉलवर्म पर। इसी तरह से वाइट स्ट्राइक एक जो ट्रेड के नाम से बीटी कॉटन आती है, इसमें ये दो जीन्स इसके अंदर है, वन ए सी और क्राई वन एफ ए, ये भी कॉटन की वैरायटीज़ हैं। और डो नाम की कंपनी ने इसको डेवलप किया है और ये भी इनके ऊपर जो है इंसेक्ट जो कीड़े हैं इन पर ये प्रभावी है।
अब ये देखिए बेनिफिट क्या है farmers के लिए। अब ये देखिए जो नॉन बीटी के जो ये घिया आपको दिखाई दे रहा है, नॉन बीटी है, तो इसमें कैसे इन्होंने कीड़ों ने इसको फ्रूट्स को जो है ख़राब कर दिया इसके अंदर, जबकि बीटी के अंदर इस तरह का कोई कीड़ा नहीं लगता इसके अंदर। इस तरह से बीटी ब्रिंजल है और ये नॉन बीटी ब्रिंजल है, तो बीटी ब्रिंजल बिल्कुल भी इसमें कीड़ा नहीं लगता है। इस तरह से ये ये देखिए ये भी बीटी नॉन बीटी ब्रिंजल है और ये बीटी ब्रिंजल है। और इसी तरह से बीटी कॉर्न मक्का जो है, इसमें भी देखिए ये कैसे इसके अंदर जो है कैटरपिलर लगने से जो है कॉर्न, इसका कॉर्न बोरर बोलते हैं इसको, ये इसकी वजह से ये कॉर्न खराब हो जाता है और उत्पादन खत्म हो जाता है। ये पौधे भी, इसकी पत्तियां भी खा जाते हैं ये कीड़े, और इस तरह से इसका उत्पादन बहुत कम रह जाता है। ये इसके एफिड्स हैं, ये मक्खी है जिसका ये कैटरपिलर है, और ये कैटरपिलर की वजह से जो है बहुत इसमें इसका नुकसान होता है। तो देखिए इसमें हर साल करीबन 40 मिलियन टन जो कॉर्न का है वो कभी भी मार्केट में नहीं पहुंच पाता, नष्ट हो जाता है 40 मिलियन टन। और इस तरह से कॉर्न बोरर अगर नहीं कंट्रोल करें तो लार्वा जो है इवेंचुअली टर्न इनटू, और अगर इसको हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये जो लार्वा है ये इसकी साइकिल कंप्लीट हो जाएगी और ये इस तरह से ये मॉथ्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। और ये अगर एक बार बन गए, कन्वर्ट हो गए, तो ये अगली बार फिर ये एग वगैरह देंगे और ये साइकिल चलती रहेगी। इसलिए इनको कैटरपिलर के लेवल पर यदि हम ख़त्म कर दें तो इनकी साइकिल ख़त्म हो सकती है और हम इसे निजात पा सकते हैं। तो बीटी कॉर्न प्रोड्यूसेस ए प्रोटीन, ये एक प्रोटीन प्रोड्यूस करता है जो कि बिल्ट इन रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है इनको, मतलब इनके अंदर खुद की रेजिस्टेंस जो है डेवलप हो जाती है, जिससे प्लांट्स जो है इन इंसेक्ट के अटैक से बच जाता है। और ये कैसे होता है ये डिटेल में मैं आगे बताता हूँ। अब ये है कि देखो BT has no toxic impact in higher animals और ह्यूमंस। क्यों कहते हैं कि बीटी टॉक्सिन जो है मनुष्य पर या उच्च श्रेणी के जो जंतु हैं उन पर असर नहीं करता। ये कहते हैं कि सिर्फ इंसेक्ट्स पर ही इसका प्रभाव पड़ता है, जबकि दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पर इसका प्रभाव नहीं पड़ता है, ह्यूमन पर भी नहीं पड़ता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि इंसेक्ट्स के अलावा बाकी सबका जो स्टोमक है वो एसिडिक, उसके अंदर एसिडिक एनवायरनमेंट होता है। इसकी बहुत जो स्टोमक की पीएच है 1.5 होती है। तो अब इसमें इसकी वजह से क्या होता है, इसके जो एंजाइम प्रोटीन्स हैं वो जो प्रोटीज एंजाइम, इसका जो एंजाइम्स हैं स्टोमक के प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम्स, वो इसकी प्रोटीन को डाइजेस्ट कर जाते हैं, जिससे इसकी डेथ हो जाती है। जबकि इंसेक्ट्स के अंदर क्या होता है, एल्कलाइन मीडियम होता है, एल्कलाइन माध्यम होता है उनकी गट्स के अंदर, इसलिए वहाँ पर इनका मल्टीप्लिकेशन हो जाता है, वहाँ ये सर्वाइव कर जाते हैं और इनकी संख्या बढ़ जाती है, जिससे वो अल्टीमेटली इंटेस्टाइन में जाके उनको उसमें छेद कर देते हैं, होल कर देते हैं और वो इंसेक्ट डेड हो जाता है। जबकि ह्यूमन के अंदर और जो हायर एनिमल्स हैं उनके अंदर क्योंकि पीएच जो है 1.5 से 1.8 तक होती है स्टोमक के अंदर। ये देखिए यहाँ स्टोमक यहाँ से आएगा, यहाँ बकल कैविटी के अंदर 6.8 पीएच होती है, ये भी करीबन एसिडिक पीएच ही है।
और यहाँ ये 1.5 से 1.8 पीएच होती है इसमें। तो इस वजह से क्या होता है कि जो ये जो बीटी के जो सेल्स होती हैं वो इसमें नष्ट हो जाती हैं, इसलिए ह्यूमन को इसमें कोई ज़्यादा इसमें असर नहीं पड़ेगा, प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये ह्यूमन जो है BT is safe to non target organism, जैसे ह्यूमन ह्यूमन के लिए सेफ है। अब ये जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस के जो एंडोटॉक्सिन्स हैं वो कैसे असर करते हैं, देखिए कि insects not only feed on plants but bacteria also occasionally form a part of their diet. मतलब इंसेक्ट्स जो हैं केवल पौधों को ही नहीं खाते हैं, बल्कि वो कुछ बैक्टीरिया जो है उनको भी उनके भी भोजन का एक हिस्सा होते हैं कुछ बैक्टीरिया। इसलिए bacteria has evolved special defence mechanism against insect predation. इसलिए ये बैक्टीरिया है, इन्होंने अपनी एक डिफेंस मैकेनिज्म इन्होंने इवॉल्व कर लिया, विकसित कर लिया, और उसी का एक एग्जांपल है ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस। और ये जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस है ये एक्चुअल में मैंने आपको बताया था सॉइल बैक्टीरिया में मृदा के अंदर पाया जाता है, विच फॉर्म्स एंडोस्पोर्स, जो एंडोस्पोर्स बनाता है जो कि इनकी लीव्स के ऊपर स्टिक हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। ये देखिए एंडोस्पोर्स हैं जो कि लीव्स के ऊपर चिपक गए हैं इसके। और जब ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस स्पोरुलेशन फॉर्म होती है तो उसमें मतलब स्पोर्स जब बनते हैं इसके अंदर, उस समय इसके अंदर आईसीपीज, जैसे मैंने बताया था इंट्रासेलुलर क्रिस्टलाइन बॉडीज बनती हैं, जिसके अंदर एक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन होता है जो कि इंसेक्ट्स को मार सकता है। तो ये इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन्स हैं या इनको जो क्रिस्टल प्रोटीन्स हैं इनको क्राई प्रोटीन्स बोला जाता है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, जो कि high degree of target specificity है। टारगेट स्पेसिफिसिटी का मतलब हर एक क्राई प्रोटीन अलग प्रकार के इंसेक्ट के लिए अलग होगा। जैसे मैंने बताया था लेपिडोप्टेरा के लिए अलग होगा, डिप्टेरा के लिए अलग होगा। तो ये इस, इनकी टारगेट स्पेसिफिसिटी होती है। इनका मतलब जो हर एक ही क्राई प्रोटीन सभी इंसेक्ट्स के या कैटरपिलर के ऊपर काम नहीं करेगा, सबका अलग अलग। अब ये कैसे काम करता है देखिए, जैसे ये कोई कैटरपिलर है, ये जब किसी आ, किसी प्लांट पर आएगा तो उस प्लांट को जब खाएगा तो उसके जो स्पोर्स हैं वो इस इंसेक्ट के द्वारा खा लिए जाएंगे। जिस अब इनके अंदर ये जो स्पोर्स हैं, इन ये ये इसके बीटी के स्पोर्स हैं बेसिलस थुरिंजिएंसिस के, जिसके अंदर ये क्राई प्रोटीन इनएक्टिव फॉर्म के अंदर है, अभी निष्क्रिय है अभी ये। लेकिन जैसे ही ये इसके इंटेस्टाइन में गट में जाएगा तो ये क्राई प्रोटीन जो है इसका मतलब क्लीवेज हो जाएगा प्रोटीज के द्वारा एल्कलाइन पीएच के अंदर, क्योंकि उसके अंदर एल्कलाइन पीएच होती है, मैंने जैसे बताया था। तो ये जो अब जो इनएक्टिव जो था क्राई प्रोटीन, अब ये एक्टिव क्राई प्रोटीन के अंदर या बीटी टॉक्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। और एक्टिव के अंदर कन्वर्ट होते ही, जैसे ये देखिए एक्टिव में कन्वर्ट हो गया, अब इसकी जो मिड गट है या जो इसकी इंटेस्टाइन है उसके अंदर जो इंटरनल लाइनिंग है उसके ऊपर ये इस, इस तरह से इसको बाइंड हो जाता है और इसके बाइंड होने के बाद में क्या होता है कि इसको ये डैमेज कर देता है, इस सरफेस, इस एपिथेलियम को डैमेज कर देगा, इसमें पोर्स डेवलप कर देगा, इसके अंदर छेद डेवलप कर देगा। इस छेद को डेवलप करने की वजह से क्या होगा कि इसके अंदर इनका जो फ्लूइड्स हैं या जो कुछ भी हैं एक तरह से वो निकल करके इसके इंटेस्टाइन में आ जाएंगे, इसमें से, इसकी वॉल में से, इंटेस्टाइन की वॉल में से निकल के, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन होने की वजह से उस कैटरपिलर की जो है डेथ हो जाती है। और इस जो बीटी कॉटन है इसका डेवलपमेंट कैसे किया है, इसको विकसित कैसे किया गया कि देखो सबसे पहले क्या किया जाता है कि इसको क्राइजीन को आइसोलेट किया जाता है। क्राइजीन को कहाँ से आइसोलेट करेंगे? क्योंकि जैसे मैंने बताया कि जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया है उसमें जो प्लाज्मिड है उस प्लाज्मिड के अंदर ये क्राइजीन मौजूद होता है, तो उसको एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की वजह से उसके द्वारा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के द्वारा इसको आइसोलेट कर लिया जाता है। इसको आइसोलेट करने के बाद में अब जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस जो बैक्टीरिया है जिसके टीआई प्लाज्मिड होते हैं इसके अंदर, टीआई प्लाज्मिड का मतलब ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड्स, जो ट्यूमर इंड्यूस करते हैं, तो ये टीआई प्लाज्मिड का जो टी डीएनए होता है उस टी डीएनए को निकाल दिया जाता है, उसके स्थान पर इस क्राइजीन को इसमें इंसर्ट कर दिया जाता है, तो जिससे ये जो कॉटन प्लांट है और उसके बाद में जो ये जो रिकॉम्बिनेंट जो डीएनए बना है इसका एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस का, जिसमें ये क्राइजीन अब आ गया है, उसको कॉटन प्लांट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है गन्स के द्वारा, और जब उससे प्लांट डेवलप होंगे उन प्लांट्स का नाम दिया जाएगा बीटी कॉटन प्लांट। देखिए जैसे ये सामान्य प्लांट है, इस सामान्य प्लांट पर जो है बीटी के इसको हम इसमें इनकॉर्पोरेट कर देते हैं, इसका जीन जब इसके अंदर डालेंगे तो अब ये बीटी कॉटन हो जाएगी, और इस बीटी कॉटन को जैसे कोई कैटरपिलर खाएगा तो वो, वो नष्ट हो जाएगा। ये ये खैर कॉर्न का प्लांट है, कॉर्न के प्लांट के ऊपर ये इस तरह से बीटी कॉर्न आई है, बीटी कॉर्न को दिखाया गया इसमें। ये है एक्चुअल में, देखिए इसमें कैसे टीआई प्लाज्मिड का इसको यूज किया जाता है। ये जैसे मैंने बताया था एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस बैक्टीरियम जो है ये उसका नॉर्मल डी क्रोमोसोम है या डीएनए है, और ये इसका प्लाज्मिड है। अब इस प्लाज्मिड के अंदर देखिए ये ये इसका टीआई प्लाज्मिड है, ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड इसको कहा जाता है। तो ये टीआई प्लाज्मिड का जो टी डीएनए है, इस टी डीएनए को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के द्वारा इसका क्लीवेज किया जाता है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से इसका क्लीवेज करेंगे और इसके स्थान पर देखिए लिखा है the plasmid is removed from the bacterium and T DNA is cut by restriction enzymes. और अब इसमें जो फॉरेन डीएनए जो था, ये कौन सा है, ये क्राई, क्राई जीन जो है, ये जो हमने इससे लिया था, बीटी एंजाइम से लिया था, बेसिलस थुरिंजिएंसिस से, उसके प्लाज्मिड से, उसमें जो क्राई जीन था उस क्राई जीन को निकाल करके और इस टी डीएनए जो यहाँ से हमने निकाला है, इस टी डीएनए के स्थान पर इसको लगा दिया जाता है। और लगाने के बाद में ये जो टी आई प्लाज्मिड था इसको वापस गन्स की सहायता से इस एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस जो बैक्टीरिया उसके अंदर इसको वापस स्थापित कर दिया जाता है या ट्रांसफर कर दिया जाता है। देखिए, the plasmid is reinserted into a bacterium, इस बैक्टीरिया में दोबारा इसको रीइंसर्ट कर दिया टी डीएनए के स्थान पर क्राई जीन को लगा करके। और इसके बाद में अब इसको क्या करते हैं, इसका माइक्रो प्रोपेगेशन किया जाता है या इसको कल्चर किया जाता है, पेट्री प्लेट्स के अंदर, लैब के अंदर इसको इनकी संख्या बढ़ाई जाती है। और कल्चर करने के बाद में इससे देखो, the bacterium is use to insert the T DNA carrying the foreign gene into the chromosome of the plant cell. अब इसको क्या है, ये देखिए, ये टी डीएनए जिसके अंदर ऑलरेडी फॉरेन जीन या क्राई जीन इसके अंदर आ चुका है। अब इसको मैंने जैसे बताया था, इसका कल्चर किया जाता है, कल्चर करके इसकी संख्या बढ़ाई जाती है और संख्या बढ़ाने के बाद में के बाद में प्लांट्स टिश्यू कल्चर के द्वारा इसको ग्रो किया जाता है। और इस तरह से अभी ये जो प्लांट तैयार हुआ है ये ट्रांसजेनिक प्लांट है या जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट इसको बोला जाएगा। तो a plant is generated from a cell clone, all of its cells carry the foreign gene and may express its as a new. अब इन इसके हर कोशिका के अंदर यही क्राइजीन इसके अंदर ये मौजूद होगा जो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, इसलिए अब ये नए ट्रेट की तरह ये एक्सप्रेस करेगा, इसलिए इसको हम अब बीटी प्लांट बोलेंगे, चाहे ये बीटी ब्रिंजल हो, चाहे ये बीटी कॉटन हो, चाहे ये बीटी कॉर्न हो। तो इस तरह से इसका प्लांट्स का इस तरह से क्राइजीन को इंसर्ट करके इस तरह से बीटी प्लांट तैयार किया जाता है। तो इसलिए जैसे मैंने आपको बताया था कि स्पेसिफिक क्राइजीन या Bt toxin genes are isolate from Bacillus thuringiensis and incorporate into several crop plants. तो स्पेसिफिक क्राइजीन्स को निकाला जाता है, हर एक प्लांट के लिए अलग क्राइजीन होगा। तो choice of gene depends on the crop. अब कौन सी क्रॉप है उसके हिसाब से इस जीन की चॉइस हमें तैयार करनी पड़ेगी। एंड uh, मतलब क्रॉप कौन सी है, पेस्ट कौन सा है, उसके ऊपर कौन सा पेस्ट लग रहा है। तो इस क्यों, क्योंकि ये मैंने आपको बताया था कि most Bt toxins are insect specific, ये बीटी टॉक्सिन जो है इंसेक्ट स्पेसिफिक होते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं बताता हूँ, बताया था मैंने आपको पहले भी कि क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी जो है इफेक्टिव होंगे किसके अगेंस्ट में, कॉटन बॉलवर्म्स में, ये कपास के ऊपर काम करेंगे ये क्राइजीन जो है। जबकि क्राई फर्स्ट ए बी जो इफेक्टिव होगा कॉर्न बोरर, मक्का का जो कॉर्न बोरर जो इंसेक्ट या कैटरपिलर होगा उसके ऊपर ये क्राई फर्स्ट एबी जीन जो है ये उस पर काम करेगा, क्योंकि ये इंसेक्ट स्पेसिफिक होते हैं। हर एक मैंने आपको जैसे बताया था 200 टाइप के करीबन ये बीटी जो है जीन्स होते हैं, 200 टाइप के, 200 टाइप के इसमें क्राई जीन्स इसके अंदर आपको मिलेंगे। तो 200 टाइप के हम इसमें क्रिस्टल्स हमारे को आईसीपीज मिलेंगे इसमें। अब देखिए ये जो टॉक्सिसिटी जो है क्राई प्रोटीन्स की कैसे होती है। Cry proteins toxic for insect pest belonging to Lepidoptera. Lepidoptera में जैसे मैंने बताया था मॉथ्स हैं या बटरफ्लाइज हैं वो लेपिडोप्टेरा में आते हैं, तितलियां वगैरह। और कोलियोप्टेरा इसके अंदर बीटल्स वगैरह आते हैं। डिप्टेरा इसके जो अपने घर की मक्खी है या मच्छर है वो इसके डिप्टेरा के अंतर्गत आते हैं। तो ये इनके सबके अलग अलग क्राई प्रोटीन्स या क्राई जीन्स भी सबके अलग अलग होंगे और बीटी सबके भी अलग होगी इसके अंदर। तो अब जैसे मैंने बताया था crytoxins have specific activities against insect species of the orders Lepidoptera. Lepidoptera में कौन कौन से आते हैं? मॉथ्स हैं, बटरफ्लाइज हैं, इसी तरह से डिप्टेरा जिसमें मक्खियाँ आती हैं, मच्छर आते हैं, कॉलियोप्टेरा जिसमें बीटल्स आते हैं, हाइमेनोप्टेरा जिसमें वास्प्स आते हैं, बीज मक्खियाँ आती हैं, चींटियाँ आती हैं और सॉफ्लाइज आती हैं, एंड सेवरल नेमेटोड्स और कई नेमेटोड्स हैं। तो different domain of ICPs are responsible for host susceptibility, receptor recognition and toxicity, pore formation. तो अलग अलग जो आईसीपीज हैं उनके डोमेन्स जो हैं वो अलग अलग रिस्पॉन्सिबल होते हैं रिकॉग्निशन के हिसाब से, और अलग अलग जो उसमें जो कैटरपिलर्स हैं उनकी गट्स के अंदर पोर का फॉर्मेशन करेंगे या होल बना देंगे, छिद्र बना देंगे, जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो जाती है। ये देखिए ये सॉइल के अंदर किस तरह से ये बीटी जो है सॉइल के अंदर ये पड़ा रहता है। ये देखिए तीन तरह के इसमें बीटीज आपको दिखाई दे रहे हैं। और ये सॉइल के अंदर ही क्या होगा, जब ये इसमें स्पोरुलेशन होता है, सॉरी सॉइल के अंदर ही जब इसके अंदर स्पोरुलेशन होगा तो ये स्पोर्स जो है इस तरह से उनके सॉइल के अंदर आ जाएंगे।
ये देखिए इसके देखिए अगले
डेथ एंड डिके के बाद में या स्पोरुलेशन के बाद में, एंडोस्पोर फॉर्मेशन के बाद में ये इस तरह से ये स्पोर्स सॉइल के अंदर आ जाते हैं सभी के। तीन तीन तरह के यहाँ पे आपको क्राई प्रोटीन्स आपको ये दिखाई दे रहे हैं, क्रिस्टल्स दिखाई दे रहे हैं। और ये जब प्लांट के ऊपर कोई इंसेक्ट आता है, कैटरपिलर आता है, तो ये क्राई प्रोटीन इनकी गट के अंदर आ जाता है। देखो, और गट ये इनकी गट के अंदर आकर के और ये अटैच हो जाएंगे। और इंसेक्ट के क्योंकि अल्कलाइन मीडियम होता है वहाँ ये मल्टीप्लिकेशन भी हो जाता है और ये एक्टिव भी हो जाते हैं और इसके अंदर ये छिद्र बना देते हैं इस तरह से। देखो अंदर की जो लाइनिंग है उसका छिद्र बना देंगे। छिद्र बनाने से इसके अंदर जो इनके जो इनका लिक्विड होता है या इनके जो साल्ट्स होते हैं वो इसमें बाहर स्क्वीज आउट हो जाते हैं, निकल जाते हैं, जिससे डिहाइड्रेशन हो जाता है कीट में और वो दो तीन दिन में मर जाता है। ये देखिए ये इस तरह का एक कैटरपिलर है जो किस तरह से फसलों को नुकसान पहुंचाता है।
और ये मॉस्किटोज हैं, ये देखो मॉस्किटो के लार्वा हैं, ये तो आपने देखा होगा, मच्छरों के जो लार्वाज होते हैं पानी के अंदर, उनके लिए भी क्राई प्रोटीन्स होते हैं, वो भी इनको मार सकते हैं, तो उनके अलग क्राई प्रोटीन्स होते हैं। ये देखिए अगर इसको हम लैब में किस तरह से डेवलप कर सकते हैं बीटी को, मैंने जैसे आपको बताया कि इसका जब एंडोस्पो ये स्पोरुलेशन होता है, इस डीएनए को निकाल करके इसको हम प्लांट सेल के अंदर इनकॉर्पोरेट कर देंगे एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस के माध्यम से, और इन सेल्स को जब हम टिश्यू कल्चर करेंगे, ग्रो करेंगे प्लांट्स के अंदर, तो वो प्लांट्स बीटी प्लांट्स, ये देखिए ये बीटी प्लांट बन गया जिसके अंदर ये क्रिस्टल्स इसके अंदर मौजूद हैं। ये बीटी प्लांट तैयार हो गया। बीटी कॉर्न है, ये कॉर्न का प्लांट है, और ये इसके अंदर आपको आईसीपीज इसमें नजर आ रहे हैं। अब जैसे इसके ऊपर कोई कीट आएगा, कैटरपिलर आएगा, अगली स्लाइड में दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे ये कैटरपिलर इसमें आएगा, ये क्राई प्रोटीन्स इसकी गट में आ जाएंगे, जिसकी वजह से इसमें डिहाइड्रेशन हो जाएगा। पोर्स छिद्र छिद्र होने से इसकी आंत में और डिहाइड्रेशन होने से ये कीट की दो तीन दिन में मौत हो जाती है। हालांकि दो घंटे के अंदर ये ढीला पड़ जाता है और दो तीन दिन में इसकी मौत हो जाती है। तो ये इसमें बाहर से स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं होती, ये नेचुरल इंसेक्टिसाइड की तरह ये काम आ जाती है, इसलिए इसको बायो पेस्टिसाइड बोला। तो अब देखिए इसमें crops genetically engineered to produce BT proteins, कौन कौन सी क्रॉप्स जो है जेनेटिकली इंजीनियर्ड की गई। तो मार्च उन्नीस सौ पचानवे में सबसे पहली बीटी क्रॉप का डीरेगुलेट की गई अमेरिका के अंदर, यूएस के अंदर। Were seven lines of Colorado potato beetle resistant, जो कि पोटैटो बीटल रेजिस्टेंट है, BT potato by Monsanto company के द्वारा सबसे पहले तैयार की गई। Since then many more BT crops have been deregulated. उसके बाद में तो बहुत सी जो है बीटी क्रॉप्स जो है वो मार्केट में आ गई। Engineer to produce a variety of different BT proteins from various sub species of BT crops, जिसमें कॉर्न की आई European corn borer resistance corn उन्नीस सौ पचानवे में, उसके बाद में corn root worm resistant corn जो कि यूएस में अक्टूबर 2002 में आई थी। इस तरह से कॉटन जो है इसकी जो थी लेपिडोप्टेरन रेजिस्टेंट कॉटन जो आई, जो सबसे पहले यूएस के अंदर उन्नीस सौ पचानवे जून के अंदर आई, और पोटैटो के अंदर Colorado potato beetle resistant BT potato जो सबसे पहले डीरेगुलेटेड यूएस के अंदर मार्च उन्नीस सौ पचानवे के अंदर। इसी तरह से potato tuber moth resistant BT potato जो डेवलप हुई दक्षिण अमेरिका के अंदर। सोयाबीन में भी इसको जो है डेवलप किया गया यूएस अमेरिका के अंदर अक्टूबर 2011 के अंदर, हालांकि अभी तक इसको कमर्शियली बेचा नहीं जा रहा है। इस तरह से टमाटर, tomato lepidopteran resistant tomato US के अंदर मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई, हालांकि ये भी कमर्शियली इनको सोल्ड नहीं किया जाता।
यद्यपि इसमें सबसे जो कॉमन जो प्लांट है वो बीटी कॉटन है। हालांकि बीटी ब्रिंजल है, बीटी टोमेटो, बीटी कॉर्न, तो बीटी टोमेटो ये जो तैयार किए गए हैं ये इनको लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, क्योंकि लोगों को ये डर था कि यदि हमने इसको उपयोग किया तो कहीं ना कहीं हमारे भी ये इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इसलिए इसका कमर्शियल इसका इतना उत्पादन नहीं होता जितना ज़्यादा बीटी कॉटन को मार्केटिंग होती है, क्योंकि बीटी कॉटन हम इसको कंज्यूम नहीं करते, हम उसे खाते नहीं है, तो वो सिर्फ कपड़े के या कॉटन इंडस्ट्री में ही काम आता है, इसलिए उसका चलन सबसे ज़्यादा हुआ। तो इस तरह से बीटी का जो है इस्तेमाल होने से फसलों का उत्पादन बढ़ा। और बहुत बड़ी समस्या थी ये राजस्थान और पंजाब के जो किसान थे, जहाँ सबसे ज़्यादा कॉटन का प्रोडक्शन होता है, वहाँ पर ये 2002 से लेकर 2005 और 2006 तक जो है अमेरिकन सुंडी जिसको कहा जाता था या सफ़ेद मक्खी का प्रकोप इसका कहा जाता था, इसकी वजह से बहुत फसलों का नुकसान होता था। बहुत से उपाय भी किए गए, क्रॉप साइकिल साइकिलिंग की गई, रोटेशन किया गया क्रॉप का, लेकिन उससे भी इतना फर्क नहीं पड़ा। अल्टीमेटली बीटी कॉटन आने से इस जो सफ़ेद मक्खी या अमेरिकन सुंडी जो है इस पर जो है बहुत प्रभावी तौर पर इस पर जो है कंट्रोल किया गया, जिसकी वजह से किसानों का फसलों का अच्छा उत्पादन मिलने लग गया। तो यद्यपि इसके लाभ भी हैं, लेकिन फिर भी लोगों ने इसे जेनेटिकली जीएमओ क्रॉप्स, इनको जीएमओ क्रॉप्स बोला जाता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। तो ये जीएम क्रॉप्स जो है इसको अभी तक जो है संपूर्ण रूप से अभी हमें मान्यता एक तरह से हमें नहीं मिली, हम लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाए हैं, लेकिन फिर भी बीटी कॉटन का बहुत बड़े लेवल पर आज भी इसका उत्पादन हो रहा है और जो कि किसानों के लिए बहुत लाभदायक है। तो थैंक यू वेरी मच. अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगले मैं आपको इसमें अच्छे वीडियो देने की कोशिश करूँगा। यदि आपका कोई इससे संबंधित कोई प्रश्न है तो आप अवश्य जो है मुझे इसमें फीडबैक अवश्य दें। धन्यवाद। Thank you very much.